अस्सलाम वालेकुम Grade 4, कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब घर पे रह के बहुत खैरियत से होंगे और साथ ही साथ इन तमाम वीडियो लेसन्स में जितना भी काम है उस सबको कर रहे होंगे। My name is Rida Khalid और बच्चों आज हम बात करने वाले हैं lesson number 4 and lesson number 5 के बारे में। तो आइए आज के लेसन को स्टार्ट करते हैं। हाँ जी, तो Grade 4 आज का जो हमारा ये वीडियो लेसन होगा ये होगा लेसन नंबर 4 और लेसन नंबर 5 के बारे में। लेसन 4 में हमने देखना है कि जो ग्रामर का पार्ट हमने पढ़ा था, यानी हमें याद है हमने विल और शेल के बारे में बात करनी थी और साथ ही साथ पास्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस, यानी कि ऐसा एक्शन ऐसा टेंस जिसमें एक काम कोई एक्शन हो रहा है, पास्ट में से स्टार्ट हुआ था और अभी तक हो रहा है, कॉन्टिन्यूअसली यानी मुसलसल चल रहा है। ठीक है, ऐसे एक्शंस के बारे में हमने बात करनी है। तो जल्दी से एक्सरसाइज 1 की तरफ आ जाए। एक्सरसाइज 1 है, बोर्ड पे भी मैंने लिखा है, मैं पढ़ के बताती हूँ। Describe the picture, what is happening at the wedding. आपने जो पिक्चर आपकी बुक में नजर आ रही है आपको, आपने उस पिक्चर को देखना है और साथ ही साथ ये बताना है कि उस शादी में क्या हो रहा है। जो हमने reading लेसन नंबर 3 में की थी, हम उसी शादी की बात कर रहे हैं। ठीक है बच्चों, अच्छा जी, सबसे पहले एग्जाम्पल हमें दी गई है। Example, Marcus is taking photos. Marcus तस्वीरें ले रहा है। अब वन बाय वन हम इन सारे एक्शंस को देखते हैं। नंबर 1 से स्टार्ट करते हैं और हमें साथ ही साथ सब कैरेक्टर्स के, सब लोगों के नाम भी आने चाहिए। Okay, number 1, Aunt Sophie is drinking. Number 2, Uncle Stewart is giving a speech. Number 3, bride and groom are standing together. Number 4, Marcus is taking pictures. Number 5, the bird is eating the grains. Number 6, children are playing in the pool. Number 7, the car is going down hills. Downhill का मतलब है कि हिल से नीचे की तरफ आना, या आप किसी स्लोप से, जैसे माउंटेन की जो रोड होती है वो स्लोपी होती है, ठीक है, यानी आप टेढ़े हैं, ऊपर से नीचे आ रहे हैं, डाउन हिल यानी नीचे हिल की तरफ। ओके, नंबर 8, किड्स और आप कह सकते हैं children are enjoying the wedding. ठीक है, ये 8 एक्शंस ऐसे हैं जो मैंने आपको पढ़ के सुनाए हैं और बच्चों 8 के 8 के जो एक्शंस थे इन सब के अंदर आपको नजर आया होगा कि मैंने पास्ट कॉन्टिन्यूअस की टेंस यूज की है। ठीक है, पास्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस यूज किया है। इसी तरह मैंने इन words को यूज किया है, जैसे वॉज के साथ वर्ब लगाया और वर्ब के साथ आईएनजी लगाया। ये बात हम बहुत दफा पढ़ चुके हैं और इसी तरह हमने पिक्चर को एक्सप्लेन भी कर दिया। तो यहाँ मैं लिख देती हूँ जो हमें याद रहे, हमने इस डिस्क्रिप्शन को करना है पास्ट पास्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस के साथ। अच्छा जी, सेकंड एक्सरसाइज की तरफ आ जाएं। Listen to your teacher and point to the correct scenes in the pictures. अब जो मैंने आपको सीन्स पढ़ के सुनाए हैं उन सबको आपने क्या करना है, पिक्चर में से पॉइंट करना है, ठीक है। जैसे जैसे मैं आपको पढ़ के सुना रही थी एक्सरसाइज नंबर वन में, आप उनको सुनते जाएं और साथ ही साथ पॉइंट करते जाएं, उंगली रख लें, फिंगर रख लें जिस एक्शन की मैं बात कर रही थी। ओके, अब बच्चों आ जाएं अगले पार्ट की तरफ जो कि है स्टडी कॉर्नर। एक्सरसाइज टू के नीचे आपको स्टडी कॉर्नर दिया हुआ नजर आ रहा है। Two actions happening together. While Uncle Stewart was making a speech, Marcus was taking photos. आप एक बात यहाँ पर देखें, मैंने दो एक्शंस किस तरह लिखे हैं पास्ट कॉन्टिन्यूअस में, और मैंने उनको एक डिफरेंट कलर से लिखा है ताकि मैं आपको बता सकूं कि ये एक्शन मैंने किस में लिखे हैं, पास्ट कॉन्टिन्यूअस में। इसी तरह हमने इन दोनों एक्शंस को और इस तरह के तमाम एक्शंस को इस्तेमाल करते हुए ऐसे sentences बनाने हैं। कैसे sentences? जहां पे दो एक्शंस एक साथ हो रहे हैं। अब आप दोबारा से उस पिक्चर की तरफ आ जाएं। उस पिक्चर में आप देखें, अगर मैं कोई भी दो पिक्चर्स यानी कोई भी दो नंबर्स को ज्वाइन करूं, एक साथ बोलूं, तो मैं कहूंगी while Uncle Stewart was making a speech, Auntie Sophie was drinking. तो हमने यहाँ पे देख लिया दोनों ही एक्शंस के अंदर एक ही सेंटेंस के अंदर मैंने पास्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस यूज किया, जैसे इस एग्जांपल में। ओके, एक और एग्जांपल देख लेते हैं। While Marcus was taking photos, number four. अब आप आ जाए नंबर एट के ऊपर, children were playing on the tent. अब देखें दोनों बात, दोनों बातों के अंदर मैंने क्या यूज किया है, वॉज और साथ में एक्शन के साथ आईएनजी। इसी तरह आपने स्टडी कॉर्नर को यूज करते हुए बनाने हैं काफी सारे sentences. यानी अगर यहाँ पे एट sentences दिए गए हैं तो आप फोर sentences बना लें। एक सेंटेंस यहाँ पर दिया गया है, आप फोर और बना लें ताकि हम फाइव sentences को पूरा कर सके। ये काम आप अभी कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि ये काम आप इस वीडियो लेसन को देखने के बाद आखिर में या एंड पे करना चाहते हैं तो कोई मसला नहीं, आप तब कर सकते हैं। ओके बच्चों, यहाँ तक हमारी एक्सरसाइज नंबर फोर कंप्लीट होती है। अब हम बात करने वाले हैं एक्सरसाइज नंबर फाइव के बारे में। ओके Class, अब हम बात करने वाले हैं लेसन नंबर फाइव के बारे में जो कि है writing. अगेन हमने देखना है कि पास्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस को यूज करते हुए हमने वेडिंग इनविटेशंस कैसे लिखने हैं। शादियों में या वेडिंग्स के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट writing का जो टास्क होता है, लिखने का जो अमल होता है, वो क्या होता है? वो होता है हमारा इनविटेशन कार्ड। इनविटेशन कार्ड पे चीजें कैसे लिखी जाती हैं और किस तरह से वो रिश्तेदार जो हमसे दूर रहते हैं उनको इनविटेशन या दावत भेजी जाती है, ठीक है, उसको लिखने का एक तरीका होता है। हम बात कर रहे हैं ब्रिटिश वेडिंग्स की। इसी तरह हम देखेंगे कि ब्रिटिश वेडिंग्स यानी बर्तानिया के अंदर होने वाली शादियां कैसी होती हैं। अब उनके इनविटेशन या दावतनामा कैसा होता है उसको देख लेते हैं।
नंबर वन, आप इस बॉक्स में देख रहे हैं जो फर्स्ट वाला बॉक्स है, फर्स्ट एक्सरसाइज है, कंप्लीट द इनविटेशन। ये एक दावतनामा या एक इनविटेशन दिया गया है, इसको हमने कंप्लीट करना है। अब एक बात मैं आपको बताती चलूं, ये थोड़ा सा सिमिलर होगा या थोड़ा मिलता जुलता होगा लेटर के साथ, जैसे हम अपने इनफॉर्मल लेटर्स लिखते हैं, ठीक है। हमने इस बारे में भी पढ़ा है कि इनफॉर्मल लेटर्स कैसे होते हैं। अब इसी तरह आपने इस इनविटेशन को पूरा करना है। Complete the invitation, 15 Rose Hill Aston, 20th November. ये एड्रेस है, यहाँ पर हम बात करते हैं कि ये एड्रेस है 15 Rose Hill comma Aston full stop 20th November full stop. Okay जी, अब अगर हम वेडिंग इनविटेशन दे रहे हैं और इनफॉर्मल writing है तो हम कहते हैं डियर, डियर के बाद क्या लिखा हुआ है, नाम, dear Judy, I am having a birthday party dash fifth September. हमने यहाँ प्रेपोजिशंस लगाने हैं, on fifth September. Please will you come, क्या तुम आओगी, क्योंकि हमें याद है हमने विल और शेल की मॉडल वर्ब यूज करनी है। The party will be dash my house, the party will be at my house. It will dash at 5 PM and 8 PM. It will start at 5 PM and dash at 8 PM and end at, और खत्म किस टाइम होगी, 8 PM, 8 बजे। I dash you can come, I know you can come. ठीक है, यहां तक हमारा ये एक इनविटेशन, वेडिंग इनविटेशन खत्म हो गया। ठीक है, उसके बाद नीचे लिखा है लव सैंड्रा, आप यहां तक इसको कर दें फिनिश। एक हमारा वेडिंग कार्ड इनविटेशन फिनिश हो गया यहाँ तक। अब जल्दी से आ जाएं एक्सरसाइज नंबर 2 के ऊपर। ओके, सेकंड वाला पढ़ लेते हैं, writing your own invitation. अब हमने क्या करना है, एक इनविटेशन खुद से लिखना है। बोर्ड पे देख लें, write an invitation like the one in exercise 1। अभी जैसे हमने एक्सरसाइज 1 में एक इनविटेशन लिखा है वैसे ही आपने एक इनविटेशन लिखना है। आपने सबसे ऊपर लिखनी है डेट और वो जगह का नाम जहां आप भेज रहे हैं। हमने बात की थी कि हम इनविटेशन उन रिश्तेदारों को, उन रिलेटिव्स को, फ्रेंड्स को भेज रहे हैं जो दूर रहते हैं। ठीक है, आप उनका एड्रेस लिखें, वो जहां रहते हैं उस जगह का नाम लिखें। स्टार्ट करेंगे डियर और आगे नाम लिखेंगे उस रिलेटिव का, उस फ्रेंड का, और उसके बाद आप लिखेंगे एज इट इज, जैसे ये सारा का सारा मैंने यहाँ पर आपको लिखा हुआ नजर आ रहा है, एज इट इज इस तरह लिखना है। और साथ ही साथ जो एक्सरसाइज 1 में लिखा हुआ है आपकी बुक पे, आप उसको भी देख लें। ओके, इंस्ट्रक्शंस में पढ़ देती हूँ। Write an invitation like the one in exercise 1. Use your own name, your own birthday and your own address. हमने क्या करना है, अपना असल नाम आप लिखेंगे, साथ ही साथ आप अपनी ओन बर्थडे, यानी आप अपनी बर्थडे के बारे में लिखेंगे, आप अपनी एड्रेस के बारे में भी लिखेंगे, योर ओन एड्रेस। उसके बाद choose your own time for the party. आप पार्टी के लिए कोई भी अपना टाइम चूज कर सकते हैं, जैसे यहाँ पर 8 और 5 पीएम की बात हो रही है, आप कोई भी टाइम चूज कर ले। Exchange your invitations with your partner after you have written them. जब आप इसको एक दफा लिख चुके हैं तो आप इसको अपने दोस्त के साथ एक्सचेंज भी कर लें, उसको अपनी बर्थडे पार्टी में बुलाएं और आप उसकी बर्थडे पार्टी में जाएं। ओके, इसी तरह आपने लिखनी है एक्सरसाइज 2 के अंदर जो दिया गया है writing योर ओन इनविटेशन, अपना एक दावतनामा। अच्छा जी, एक्सरसाइज 3 की तरफ आ जाएं, एक्सेप्टिंग एन इनविटेशन। अगर एक दावतनामा हमें मिल रहा है किसी भी पार्टी के बारे में, किसी इवेंट के बारे में हो सकता है, तो हमने क्या करना है उसके लिए हमें यहाँ पर दिया गया है choose the correct words to complete the letter. आपने करेक्ट words चूज करने हैं टू कंप्लीट द लेटर। अब आप फिर से देख लें, 7 हिल्स रोड एस्टन 22 नवंबर डेट लिखी हुई है और साथ ही एड्रेस लिखा है। डियर सैंड्रा, सैंड्रा की तरफ से जो पार्टी का इनविटेशन गया था उसी के रिप्लाई में एक और हमें क्या आ रहा है, एक्सेप्टिंग एन इनविटेशन। हम ऐसा एक इनविटेशन कार्ड लिख रहे हैं जिसमें हम बता रहे हैं कि हमने आपकी ऑफर एक्सेप्ट कर ली है। Number 1, thank, thanking you very much for the invitation to at your birthday party. Number 1 में आप लिखेंगे सबसे पहले थैंक यू और थैंकिंग यू, हम लिखेंगे, आप चूज करें थैंक यू, ठीक है। उसके बाद very much for the invitation to और at your birthday party, thank you very much for the invitation at your birthday party. Okay ji. Number 2, I would could love to come, यहां आप लिखेंगे I would love to come. Okay. Number 3, I am was looking forward to on your party. I was, सबसे पहले आप लिखेंगे I was looking forward to your birthday party. ठीक हो गया। Number 4, seeing you on the 5th, see you on the 5th. ये जो words मैंने यहाँ लिखे हैं ये आपने उस writing के अंदर से चूज करने हैं, सर्कल करने हैं या अंडरलाइन भी आप कर सकते हैं। Love Judy, write to accept an invitation that you have received. अब जो इनविटेशन आपको आपके दोस्त की तरफ से मिला है ना, यहाँ पे उसको आपने खुद से लिखना है। एक एक्सेप्टेंस लेटर लिखें। इसी तरह एक्सरसाइज 3 में जिस तरह की भी बातें लिखी हैं सेम बातों को चूज करते हुए अपनी इंफॉर्मेशन के हिसाब से आपने क्या करना है, इनविटेशन लेटर लिखना है। ओके, रिफ्यूजिंग एन इनविटेशन। अब कभी तो ऐसा भी हो सकता है कि आप उस इनविटेशन पे ना जाएं, ठीक है। तो रिफ्यूज करने का भी एक तरीका है, यानी मना करने का भी एक तरीका है। मैं अगर कहूँ रिफ्यूजिंग एन इनविटेशन मीन्स मना करना कि मैं नहीं आ सकता।
ठीक है, अब इसको पढ़ लें। अगेन सबसे पहले आपने क्या लिखा है, put the sentences in the best order. आपने इन sentences को ऑर्डर में लिखना है। अब इसको जल्दी से देख लें। सबसे पहले ऊपर देखें 108 कॉर्न स्ट्रीट एस्टन 23 नवंबर, ये एड्रेस लिखा है और साथ डेट लिखी है, आपने एज इट इज लिखनी है, लेकिन आप वो वाली डेट लिखेंगे जो डेट हमने डिसाइड की थी आपकी पार्टी की, आपकी बर्थडे पार्टी की, आपकी बर्थडे डेट की। डियर सैंड्रा, अच्छा अब आगे ए लिखा है see you soon, B I am going to be away that weekend, C but I am very sorry I can't come, D hope you have a wonderful party, E thank you very much for inviting me to your birthday party. Okay, अब आपको नजर आ रहा है कि ई के आगे ऑलरेडी 1 लिखा हुआ है। हमने क्या करना है, लिखना है यहाँ पे कि किस वाले लेटर के आगे, किस सेंटेंस के आगे कौन सा नंबर आएगा। 1 ऑलरेडी लिखा है ई के आगे तो हम लिख देंगे। उसके बाद ए के आगे see you soon, I am going to be away that weekend. Second बात हम लिखेंगे but I am very sorry, C, C होगा हमारा second, but I am very sorry I can't come, मुझे माफ कर दो मैं नहीं आ सकूंगी। उसके बाद I am going to be away that weekend, B ये नंबर 3 पे आएगा। I am going to be away that weekend, मैं उस वीकेंड दूर चली जाऊंगी। उसके बाद D hope you have a great party, number 4, ठीक है। और एंड पे 5 में आप लिखेंगे सी यू सून जो कि है नंबर ए। ये लें जी, समझ आ गई। यहां तक आपने इन words को ऑर्डर में मेरे साथ लिख लिया और आपको समझ भी आ गया होगा कि इसको कैसे करना है। अब write to refuse an invitation that you have received. अब अगेन वही इनविटेशन जो आपको एक्सरसाइज नंबर 2 में आपकी दोस्त की तरफ से मिला है, आपने उसका रिफ्यूजल देना है, यानी मना करके लिखना है। कौन से words, कौन सी vocabulary आप यूज करेंगे, एक्सरसाइज नंबर 4 के अंदर दी गई। यानी आप इसी तरह ऊपर डेट लिखेंगे, फिर लिखेंगे डियर और अपने दोस्त का नाम। उसके बाद आप लिखेंगे यही सारे sentences, कैसे, जैसे मैंने यहाँ इस ऑर्डर में लिखे हैं। सबसे पहले ई, फिर सी, फिर बी, फिर डी एंड देन ए। इस तरह कंप्लीट कर लेंगे आप अपना रिफ्यूजल का letter. That's it for today बच्चों। यहाँ तक हमने ये काम भी कंप्लीट कर लिया और आज मैंने आपको सिखा दिया कि इनविटेशंस कैसे लिखते हैं, इनविटेशन को एक्सेप्ट कैसे करते हैं और इनविटेशंस को रिफ्यूज कैसे करते हैं। यहाँ तक हमारा आज का लेसन खत्म होता है और मैं उम्मीद करती हूँ आपने मेरे साथ मिलके यूनिट 7 में बहुत कुछ सीखा होगा। Thank you so much for watching today's lesson. अब हम मिलेंगे अगले वीडियो लेसन में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज।